Hey guys, hello and welcome back. My name is Reza Ahmed और आप हैं Foundation Classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। तो बच्चों आज हम एक नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं Physics में, ठीक है। हमने इससे पहले जो चैप्टर किया है इलेक्ट्रिसिटी Class 10th के लिए, और आज का जो टॉपिक होगा magnetic effects of electric current. बच्चों हमने पढ़ा था heating effects of electric current in electricity chapter, तो उसमें हमने देखा था heating effect of electric current. आज हम उसी टॉपिक को कंटिन्यू करते हुए एक नया चैप्टर पढ़ेंगे Magnetic इफेक्ट। जिस तरह heating effects of electric current था उसी तरह magnetic effects of electric current ही होगा, ठीक है। तो ये एक नया चैप्टर है, ये Class 10th का टॉपिक है। तो ये सारा टॉपिक जो आपको मैं पढ़ा रहा हूँ ये आपके लिए बोर्ड्स के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, NTSE, Olympiad और जो आगे जाकर IITs के लिए प्रिपेयर करने वाले हैं उनके लिए भी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही यूजफुल होगा। तो देखते हैं क्या-क्या हमें पढ़ना है इसमें। आज तो बेसिकली हम डिस-, डिस्कस करने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ एक छोटा सा Introduction इस चैप्टर को लेकर के। आगे बहुत सारी बातें आने वाली हैं और बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपके साथ डिस्कस करना है। बहुत मज़ा आने वाला है इस चैप्टर में भी। जिस तरह हमने इलेक्ट्रिसिटी को, अ, बहुत अच्छे से कंप्लीट किया है, हर एक टॉपिक को निकाल निकाल कर मैंने सारा कुछ निचोड़ कर दे दिया है आपको इलेक्ट्रिसिटी में। चाहे आप किसी भी एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, वो चैप्टर आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है। तो चलिए शुरू करते हैं magnetic effects of electric current. तो डिस्कस करते हैं magnets. देखो आज हम जो, अ, टॉपिक लेकर आए हैं, आज हम पढ़ेंगे magnets क्या है, Magnet के प्रॉपर्टीज़ क्या होते हैं, Magnetic Field Lines क्या होता है और Magnetism हम समझेंगे, Magnetism है क्या, ठीक है। Effects, magnetic effects of electric current, ठीक है। Electric current के कारण जो Magnetic Effects होता है वो हम डिटेल में पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर से। आज बस Introduction है आपका, तो आज समझोगे, आपको कंसेप्ट समझोगे, इंटरेस्ट लेकर आओगे, ठीक है। आज का टॉपिक अगर आप समझ जाओगे तो इंटरेस्ट डेवलप होगा इस चैप्टर में भी। जैसे हमने इलेक्ट्रिसिटी में पढ़ा था वैसे ही हम यहाँ पे करेंगे। तो आइए देखते हैं magnets. आपने पढ़ रखा है magnets, आपको पता है magnets क्या होता है। दो चुंबक आपस में साथ में रहेंगे, या तो अट्रैक्ट करेंगे या तो रिपेल करेंगे, ये सब आप जानते ही हो magnets क्या होता है। तो magnets बच्चों ये आया कहाँ से? देखिए जो Magnetism फेनोमेना है ना, ये बहुत पहले से चलता आ रहा है। बहुत पहले डिस्कवर किया गया था Magnetism को, करीब पच्चीस सौ, पच्चीस सौ साल पहले ये डिस्कवर हुआ था Magnetism. Magnets एक नेचुरली, magnets एक नेचुरली ऑकरिंग सब्सटेंसेस होते हैं, नेचुरली ऑकरिंग सब्सटेंसेस होते हैं, ठीक है। They are naturally occurring substances. पहले इसे लोडस्टोन कहा जाता था, लोडस्टोन पहले कहा जाता था लोडस्टोन, बट अभी इसे हम कहते हैं मैग्नेटाइट।
मैग्नेटाइट। तो बच्चों ये लोडस्टोन जो है ना, ये एक ओर है, दिस इज एन ओर, और ये होता है ब्लैक कलर का, ब्लैक ओर Of किसका, आयरन का, ठीक है। जो ये जो ओर है ब्लैक ओर Of आयरन, इसे हम कहते हैं एफ ई, इसका जो केमिकल फॉर्मूला है वो है F E three O four, ठीक है। तो magnets तो नेचुरली भी होते हैं और मैन मेड भी होते हैं, लेकिन जो पहले पता था हमें, पहले तो मैन मेड magnets तो था नहीं, तो जब सबसे पहले जो Magnetism फेनोमेना ऑब्जर्व किया गया वो ऑब्जर्व किया गया इस लोडस्टोन में। लोडस्टोन, और ये लोडस्टोन क्या है, this is a black iron ore, black ore of iron which we call is as F E three O four, ठीक है। ब्लैक आयरन ओर को हम कहते हैं मैग्नेटाइट। अभी ये मैग्नेटाइट का नाम से मैग्नेटाइट के नाम से जाना जाता है और पहले इसे, पहले ये लोडस्टोन के नाम से जाना जाता था, ठीक है ना। अब देखो, एक होता है मैन मेड, एक होता है मैन मेड magnets, इसे हम आर्टिफिशियल magnets कहते हैं, ठीक है। देखो नेचुरल, नेचुरली ऑकरिंग Magnet और मैन मेड magnets में, आर्टिफिशियल magnets में डिफरेंस ये है कि ये जो नेचुरली ऑकरिंग magnets थे इनका स्ट्रेंथ बहुत ही वीक था, बहुत ही वीक, इतना वीक स्ट्रेंथ है कि इसे हम आ, किसी भी काम के लिए यूज़ नहीं कर सकते। जैसे फॉर एग्जांपल आज के टाइम में हम magnets कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं, टॉयज़ में बहुत सारा यूज़ होता है, स्पीकर्स में यूज़ होता है, हर जगह जितने भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस होते हैं सारे में यूज़ होते हैं, इवन कि डोर्स वगैरह में यूज़ होता है। आपका रेफ्रिजरेटर का डोर अचानक से देखो खोलोगे और छोड़ोगे तो अपने आप चिपक जाता है, तो magnets वहाँ भी यूज़ किया जाता है। बट इस नेचुरली ऑकरिंग magnets का स्ट्रेंथ इतना वीक था कि इसे हम प्रैक्टिकली यूज़ नहीं कर सकते थे। तो उसके बाद क्या हुआ, इसे हम यूज़ नहीं कर सकते हैं तो हमें एक आर्टिफिशियल magnets बनाने का ज़रूरत पड़ा। तो हमने बनाया एक आर्टिफिशियल Magnet, और हम जो Magnetic प्रॉपर्टीज़ पढ़ने वाले हैं वो इस आर्टिफिशियल Magnet या मैन मेड magnets का ही प्रॉपर्टीज सारा पढ़ने वाले हैं। इसका क्यों नहीं पढ़ेंगे, because इसका स्ट्रेंथ बहुत ही वीक होता है। जो आप बार Magnet देखते हो ना अपने बुक्स में बना हुआ इस तरह से, ये हो गया आपका नॉर्थ, ये हो गया साउथ, या फिर हॉर्स शू Magnet जो आप देखते हो, ये ये सारा का सारा आर्टिफिशियल magnets है, this is not naturally occurring, ये सारा का सारा आर्टिफिशियल magnets है, ठीक है बच्चों। तो magnets यहाँ से आया, ठीक है। अब देखो magnets में जो प्रॉपर्टी है Magnetism, magnets का जो प्रॉपर्टी है Magnetism, Magnetism और या फिर Magnetic Effects दो कारण से होता है। एक तो मूविंग चार्जेस के कारण होता है और एक स्टेशनरी चार्जेस के कारण होता है। जैसे कुछ सब्सटेंस है, फॉर एग्जांपल मेरे पास कोई भी सब्सटेंस है ए, ठीक है, इसमें चार्ज मूव कर रहा है क्यू, और मेरे पास एक सब्सटेंस है बी, इसमें कोई भी चार्ज मूव नहीं कर रहा है। तो इसमें जो Magnetic Effects होगा वो Current के कारण होगा, मूवमेंट Of चार्जेस के कारण होगा इसके अंदर। लेकिन कुछ ऐसे magnets भी होते हैं जो स्टेशनरी चार्जेस, जहां पे चार्ज मूव नहीं कर रहा है फिर भी वो Magnetism शो करते हैं। तो इसमें इसे सिर्फ हम Magnetic Effects कहेंगे या Magnetism कहेंगे। बट यहाँ पे जो Magnetic, Magnetic Effects आएगा इसे कहेंगे magnetic effects due to electric current या फिर magnetic effects due to charge. ये चार्ज या Electric Current का Magnetic Field कहलाता है, ठीक है। तो Magnetic Effects या Magnetic Magnetism दो कारण से होता है। पहले तो Current के कारण, दूसरा without the flow of current, या तो Current के कारण होगा या तो without the flow of current होगा। तो हमें जो पढ़ना है वो ये पढ़ना है, इस चैप्टर में हमें पूरा डिस्कस करना है इसके बारे में। Effects Of Current मतलब magnetic effects due to the flow of current, ये डिस्कस करना है हमें, ये हम नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। तो magnets में Magnetism किस कारण से आता है? Magnets में जो प्रॉपर्टी है, जो फेनोमेनन है Magnetism, ऐसा क्यों है कि magnets एक दूसरे को कभी अट्रैक्ट करते हैं कभी रिपेल करते हैं? देखो बच्चों, magnets में दो पोल्स होते हैं, एक पोल कहलाता है नॉर्थ पोल और एक पोल कहलाता है साउथ पोल, ठीक है। सपोज मेरे पास एक Magnet है ये, और मेरे पास एक और Magnet है ये, क्लियर है। ये है इसका नॉर्थ पोल और ये है इसका साउथ पोल, ये है इसका नॉर्थ पोल और ये है इसका साउथ पोल। देखो हर Magnet के पास दो पोल्स होंगे। Magnets are always, magnets always exist as dipoles, magnets always form dipoles या dipole. Magnet exist as a dipole, monopole कभी नहीं होता है Magnet में। Magnets are not monopole, magnets do not form monopole. Monopole mean सिर्फ और सिर्फ सिंगल पोल होगा, या तो नॉर्थ पोल होगा या तो साउथ पोल होगा, ऐसा नहीं होता। हमेशा Magnet एग्जिस्ट करता है पेयर्स में, मतलब पोल्स उनके पेयर्स में एग्जिस्ट करेंगे, नॉर्थ पोल भी होगा साउथ पोल भी होगा, ठीक है। कभी वो मोनोपोल नहीं होगा, हमेशा होगा तो डाइपोल होगा, क्लियर है। तो इन दोनों में देखो, यहाँ पे आपका नॉर्थ पोल, यहाँ पे साउथ पोल, यहाँ नॉर्थ पोल, यहाँ पे साउथ पोल। जब इन दोनों को आप नज़दीक लेकर आओगे तो आपको दिखेगा ये, ये Magnet इसको अट्रैक्ट कर रहा है और ये Magnet इसको अट्रैक्ट कर रहा है। That means हम बोल सकते हैं यहाँ पे देखो south pole and north pole attract each other, so south and north will attract each other, ठीक है। इसे हम बोलते हैं अनलाइक पोल्स, अनलाइक पोल। सबसे पहले तो आपको पता है magnets में दो पोल्स होते हैं, north pole and south pole. तो north pole and south pole इसमें भी, north pole and south pole इसमें भी। तो south pole and north pole attract each other, whereas अगर मेरे पास एक Magnet है ये, this is south pole, this is north pole, and again we have this is south and this is north. तो ये Magnet इसको उधर रिपेल करेगा और ये Magnet इसको इधर रिपेल करेगा, ये अट्रैक्ट नहीं करेगा, अब ये रिपेल करेगा। तो हम बोल सकते हैं नॉर्थ नॉर्थ या फिर south south repel each other, they repel each other, ठीक है बच्चों, दे रिपेल ईच अदर। तो magnetic north pole and magnetic south pole they attract each other, that means unlike poles attract each other. Point number one डालकर लिखोगे, unlike poles attract each other, and whereas like pole, that is magnetic north pole, north pole and magnetic south pole, south pole, these two poles like poles, this, these are called as like poles, Like poles, like pole से नॉर्थ से नॉर्थ, साउथ से साउथ, ठीक है। देखो यहाँ साउथ से साउथ रिपेल कर रहा है, उसी तरह नॉर्थ से नॉर्थ भी, यहाँ पर अगर नॉर्थ लिखोगे और यहाँ पे भी नॉर्थ लिखोगे तो ये दोनों रिपेल करेगा, ठीक है। यहाँ साउथ लिख दो, यहाँ साउथ लिख दो, चलो तो ये भी रिपेल करेगा। तो like poles repel each other, repel each other, ठीक है बच्चों। तो पहला पॉइंट आप, आपका हो जाएगा magnets are dipole, that means her magnet में एक नॉर्थ पोल होता है, एक साउथ पोल होता है। दूसरा पॉइंट हो जाएगा आपका magnetic north pole and magnetic south pole, that means like poles repel each other whereas unlike poles attract each other. आगे देखो, अगर हम किसी Magnet को ब्रेक करते हैं बीच से, फॉर एग्जाम्पल ये नॉर्थ पोल है Magnet का और ये साउथ पोल है, अगर हम इस Magnet का नॉर्थ पोल और साउथ पोल के बीच से इस Magnet को ब्रेक कर देते हैं तो क्या नॉर्थ पोल अलग हो जाएगा और साउथ, साउथ पोल अलग हो जाएगा? देखो अगर ये Magnet को मैंने ब्रेक किया यहाँ से, यहाँ बीच से, ये तोड़ दिए बीच से, तो ये था नॉर्थ पोल और ये है साउथ पोल। क्या नॉर्थ पोल अलग हो जाएगा और साउथ पोल अलग हो जाएगा? नहीं, मैंने बताया हमेशा डाइपोल एग्जिस्ट करेगा, हमेशा, कभी भी एक आपका Magnetic नॉर्थ पोल सेपरेट नहीं हो सकता और कभी Magnetic साउथ पोल सेपरेट नहीं हो सकता, हमेशा ये पेयर में एग्जिस्ट करेगा। तो जब इसे आप ब्रेक करोगे तो अपने आप ये Magnet अपना साउथ पोल बना लेगा और यहाँ पे जब ब्रेक करोगे इसे तो ये साउथ पोल ऑलरेडी है, ये Magnet अपने आप एक नॉर्थ पोल बना लेता है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे जब आपने ब्रेक किया इस Magnet को बीच से, फिर भी ये पोल्स, अ, पेयर्स में एग्जिस्ट कर रहे हैं, डाइपोल में एग्जिस्ट कर रहे हैं। फर्दर जब आप फिर से इन दोनों को ब्रेक करोगे, फर्दर फिर से जब इन दोनों को ब्रेक करोगे तो इस केस में भी north pole south pole exist करेगा, Magnetic नॉर्थ पोल और Magnetic साउथ पोल, फिर भी यहाँ पे एक डाइपोल क्रिएट हो जाएगा। कभी भी नॉर्थ और साउथ अकेले नहीं रह सकते, ठीक है। ये था आपका, यहाँ से ब्रेक किया हमने, ये था नॉर्थ पोल और यहाँ बन जाएगा साउथ पोल। उसी तरह यहाँ पे था साउथ पोल और यहाँ अपने आप बन जाएगा नॉर्थ पोल। सो ना तो कोई साउथ पोल अकेला रह सकता है, ना ही नॉर्थ पोल अकेला रह सकता है, हमेशा रहेगा तो वो डाइपोल में एग्जिस्ट करेगा, हमेशा पेयर में एग्जिस्ट करेगा। तो यह तीसरा प्रॉपर्टी, ठीक है। Magnetic north pole and magnetic south pole always exist in pair, they can never be separated, they can not be separated. Even कि जब आप बहुत ही छोटा Magnet का पीस कर दोगे उसमें भी एक Magnetic नॉर्थ पोल होगा और एक Magnetic साउथ पोल होगा। क्लियर है बच्चों? ठीक है, कॉपी करो इतना। फोर्थ पॉइंट है, जब इस Magnet के आसपास, जब इस Magnet के आसपास आप कोई मेटल लाओगे या फिर आयरन का एक छोटा सा पिन लेकर आओगे, स्मॉल पिन लेकर आओ इसके आसपास, ठीक है, कोई एक ऐसा आर्टिकल लाओ जो मेटल का बना हो, आयरन का बना हो, इसके आसपास लाओगे तो ये मेटल, ये Magnet इस मेटल को अट्रैक्ट करता है, ठीक है। अगर आपके पास एक Magnet है, आपके पास एक Magnet है, इस Magnet को लो और एक पेपर लो, एक कंटेनर लो, इस कंटेनर में छोटे-छोटे पेपर पिन्स रखो, छोटे-छोटे पेपर पिन्स रखा हमने, देखो क्या होगा, समझना बात को। ये है पेपर पिन्स हमारे पास, ठीक है, और हमने लिया एक Magnet. जब हम Magnet को इस पेपर पिन वाले बॉक्स में डालेंगे, ये नॉर्थ और ये साउथ, जब हम Magnet को इसके अंदर डालेंगे तो ये Magnet और ये पेपर पिन एक अरेंजमेंट, एक, अ, यूनिक अरेंजमेंट दिखाएगा। मतलब ये पेपर पिन एक यूनिक वे में अरेंज्ड हो जाएंगे इस Magnet के आसपास। जहां पे आपको दिखेगा, यहाँ पे जो पोल्स है ना, जहाँ पे पोल्स है वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा पिन्स चिपके हुए हैं। पोल्स में बहुत सारे पिन्स आपको दिखेंगे चिपके हुए यहाँ पे इस तरह से। बट जैसे ही आप बीच में जाओगे तो पिन्स आपको, जो पिन्स है यहाँ पे वो बहुत ही कम मिलेंगे यहाँ पे। उसी तरह जब आप दूसरे पोल्स में जाओगे तो यहाँ पे भी आपको बहुत सारे पिन्स मिलेंगे यहाँ पे चिपके हुए। तो बच्चों मतलब यहाँ से बात पता चली कि magnets के पोल्स पे स्ट्रेंथ ज़्यादा होता है, इसीलिए ये magnets अपने पोल्स में ज़्यादा चीज़ों को अट्रैक्ट कर पाता है। देखो पिन्स अरेंज हो जाएंगे इस फैशन में, और जि-, जहाँ दिख रहा है आपको नॉर्थ पोल में ज़्यादा पिन्स हैं और यहाँ पे साउथ पोल में भी ज़्यादा पिन्स चिपके हुए हैं, ठीक है। तो ये जो पिन्स हैं, ये जो पोल्स हैं, पोल्स में Magnetic स्ट्रेंथ ज़्यादा होता है। लिख लेना, magnetic strength, magnetic strength is maximum at the poles, at the poles. एक Magnet लो, धागा बांधो और उसे ज़मीन पर कुछ दूर तक खींच कर ले जाओ। उसके बाद देखना, मै-, उस Magnet को देखना, ऑब्जर्व करना, देखना आप बहुत सारे पार्टिकल्स आपको दिखेंगे चिपके हुए पोल्स पे। एक सपोज ये मा-, Magnet है आपका, इस पोल में और इस पोल में आपको बहुत सारे Magnetic पार्टिकल्स दिखेंगे चिपके हुए, बट बीच में जब आप देखोगे तो बीच में बहुत ही कम पार्टिकल्स दिखेंगे। ऐसा इसलिए होता है बच्चों because magnetic strength maximum होता है पोल्स पे। पोल्स पे Magnetic स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा होता है और बीच में Magnetic स्ट्रेंथ सबसे कम होता है। आपसे पूछा जाएगा एग्जाम में अगर कि बताइए ऐसा, अ, Magnet में सबसे वीक स्ट्रेंथ कहाँ पे होता है, तो Magnet सबसे वीक स्ट्रेंथ कहाँ पे बनाता है? बीच में, और सबसे ज़्यादा स्ट्रेंथ Magnet का पोल्स में होता है, ठीक है। तो ये सारा बात था Magnet से लेकर रिलेटेड। तो magnets में दो पोल्स होते हैं, नॉर्थ पोल, साउथ पोल, ठीक है। Magnets कभी भी सिंगल, अ, पोल्स में एग्जिस्ट नहीं करते, हमेशा डाइपोल बनाता है, कभी भी मोनोपोल नहीं बनाएगा। Magnet किसी भी आयरन आर्टिकल को अट्रैक्ट करता है, ये सब बात आपको पता है। अब हम जो बात डिस्कस करने वाले हैं और ये लेक्चर में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है Magnetic Field Lines। और Magnetic Field Lines क्या है, अगर आपको ये समझना है तो आपको सबसे पहले समझना होगा Electric Field Lines, जो मैंने ऑलरेडी चैप्टर नंबर, अ, इलेक्ट्रिसिटी में बता रखा है। च-, अ, लेक्चर नंबर 14 एंड लेक्चर नंबर 15। लो-, लेक्चर 14, 15, 15 में आपको मिल जाएगा magnetic field lines, sorry electric field lines, और 14 में मिल जाएगा आपका Electric Field Lines से कुछ क्वेश्चंस। तो आइए देखते हैं Magnetic Field Lines होता क्या है।
देखो बच्चों, हमने जैसे देखा कि अभी देखो हमने जैसा देखा अभी कि एक नॉर्थ पोल और एक south, south pole, magnetic strength north pole और साउथ पोल में ज़्यादा होता है। अभी हमने देखा इस पोल के एंड में, Magnet के एंड में Magnetic स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा होगा। ऐसा होता क्यों है, इसे समझने के लिए एक एक्सपेरिमेंट आप कर सकते हो। देखो जो Magnet होता है ना, कोई भी Magnet, जैसे हमने पढ़ा था electric lines of force, electric field lines, तो हमने देखा था वहां पे कि दो चार्जेस, किसी भी चार्जेस के आसपास वो चार्ज अपने आसपास एक रीजन बना लेता है, एक फील्ड बना लेता है, जिसे हम Electric फील्ड कहते थे। सिमिलरली एक Magnet भी अपने आसपास एक ऐसा चीज़ बना लेता है, एक ऐसा फील्ड बना लेता है जहां पर किसी भी Magnetic मटेरियल या किसी भी आयरन आर्टिकल या फिर पिन को रखोगे तो वो उस पिन को अट्रैक्ट कर लेता है। तो फील्ड में आने से वो होता है। तो Magnet भी अपने आसपास एक रीजन बना लेता है। सपोज इस Magnet का रीजन है ये, इस Magnet का ये रीजन है। अगर आप इस रीजन के अंदर कहीं भी एक पेपर पिन रखोगे, कहीं भी, कहीं भी इस रीजन के अंदर रखोगे, तो ये पेपर पिन Magnet इसको अट्रैक्ट कर लेगा, Magnet इसको अट्रैक्ट कर लेगा। बट अगर इस Magnetic field के बाहर आप किसी पेपर पिन को रखोगे या फिर किसी दूसरे Magnet को रखोगे तो ये Magnet इसे अट्रैक्ट नहीं कर पाता है। ऐसा इसलिए होता है because Magnet अपने आसपास एक रीजन बना लेता है up to which its magnetic strength can be influence. का Magnetic स्ट्रेंथ कुछ एक लिमिटेड रीजन तक ही इन्फ्लुएंस कर सकता है ये पेपर पिन। अगर इससे इस पेपर पिन को इस Magnetic field के बाहर रखोगे तो ये एक्सपीरियंस नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो ये Magnetic field जो बना रहा है, इस Magnetic field को हम रिप्रेजेंट कैसे कर सकते हैं, ठीक है। Magnet के आसपास होता है Magnetic field, सिमिलरली चार्ज के आसपास होता है Electric फील्ड। जो चाहे आप वो पॉजिटिव चार्ज ले लो, चाहे आप वो नेगेटिव चार्ज ले लो, पॉजिटिव चार्ज भी एक फील्ड बनाएगा, नेगेटिव चार्ज भी एक फील्ड बनाएगा। इस टॉपिक को समझना है तो आप Electric फील्ड का वीडियो देख लो, इसलिए मैंने वहां पे एक Electric फील्ड का वीडियो बनाकर रखा है। इससे, इसको पढ़ाने से पहले मैंने Electric फील्ड इसलिए पढ़ाया ताकि आपको ये कंसेप्ट समझ में आए, हम कंपेयर करके पढ़ेंगे दोनों को, ठीक है। चलिए देखिए, तो Electric फील्ड और सॉरी Magnetic field, अब समझ गए क्या होता है। The region around a magnet up to which, देखो लिख दे रहा हूं, region around a magnet, region around a magnet up to which its magnetic strength, its magnetic strength can be influenced, can be influenced. This is called as the magnetic field, this is called as magnetic field. आइए देखते हैं Magnetic field हम किस तरह रिप्रेजेंट कर सकते हैं, हम Magnetic field को किस तरह रिप्रेजेंट करेंगे। तो इसके लिए भी आपके बुक में एक बहुत ही खूबसूरत सा एक्टिविटी गिवन है, उसी एक्टिविटी को हम यहाँ डिस्कस करते हैं। हम क्या करते हैं बच्चों, हम एक Magnet लेते हैं, एक बार Magnet लेते हैं। इस बार Magnet को हम एक वाइट शीट Of पेपर के ऊपर रखेंगे। जैसे सपोज मेरे पास ये एक वाइट शीट Of पेपर है, इस पेपर के ऊपर इस Magnet को हम इस तरह रखेंगे, ठीक है ना। ये रहा मेरा Magnet और ये रहा मेरा वाइट शीट Of पेपर। अब हम क्या करेंगे, इस वाइट शीट Of पेपर के ऊपर हम कुछ आयरन के फाइलिंग्स लेंगे, छोटे छोटे पाउडर्स लेंगे आयरन का और स्प्रेड करेंगे यहाँ पे सारे पाउडर को। आयरन के पाउडर, आयरन, आयरन फाइलिंग्स, बहुत ही फाइन पार्टिकल्स होते हैं आयरन फाइलिंग्स, हम उसे लेंगे, स्प्रेड करेंगे। स्प्रेड करने के बाद हम इस Magnet को धीरे धीरे इस तरह से मूव करेंगे, बिल्कुल स्लोली। देखो इस तरह से दिख रहा है आपको, बिल्कुल स्लोली इस तरह से, या फिर इस तरह से मूव करो, ऐसे करके मत करना, गिर जाएगा, मैं बता रहा हूँ आपको। इस तरह से करोगे, ये इस Magnet को इस तरह से शेक करोगे धीरे धीरे, या फिर आप क्या कर सकते हो, आप नीचे से देखो गिरेगा ये, आप नीचे से देखो, नीचे से स्लोली हिट कर सकते हो नीचे से। जब आप हिट करोगे इसे तो देखना आप सारे के सारे जो आयरन फाइलिंग्स हमने लिया है, सारा का सारा आयरन फाइलिंग्स एक पैटर्न में अरेंज हो जाएगा, एक बहुत ही ब्यूटीफुल पैटर्न बनता है कुछ इस तरह का। देखो मैं कोशिश कर रहा हूं बनाने का, वैसे बहुत ही ब्यूटीफुल पैटर्न बनता है, दिख रहा है ना। तो इस तरह का एक पैटर्न बनेगा इसके आसपास। अब यहाँ पे देखना, जो इसके आसपास में जो पोल्स हैं, सॉरी इसके पोल्स में देखोगे तो बहुत ज़्यादा आपको क्राउडनेस दिखेगा, बहुत ज़्यादा डेंसिटी बहुत ज़्यादा दिखेगा। देखो नॉर्थ पोल और साउथ पोल, तो इस तरह का पैटर्न बना लेते हैं वो सारे आयरन फाइलिंग्स। और ये है बच्चों electric sorry magnetic field lines. यही जो लाइंस आपको दिख रहा है ना, ये इमेजिनरी लाइंस कहाँ से आया? ऐसे Magnet रखने से वो दिखाई नहीं पड़ रहा था, बट जैसे हमने Magnet रखा और उसके ऊपर आयरन फाइलिंग्स जब हमने स्प्रेड किया तो ये पूरे के पूरे आयरन फाइलिंग्स एक बहुत ही यूनिक वे में अरेंज हो गए और हमें दिख रहा है ये कुछ एक यूनिक अरेंजमेंट है। और ये जो रिप्रेजेंटेशन दिख रहा है ना आपको, ये बहुत ही यूनिक है, बहुत ही यूनिक है। और यहाँ पे जो ये लाइंस दिख रहे हैं आपको, यही कहलाते हैं Magnetic Field Lines. मतलब इस Magnet के अंदर से कुछ फील्ड लाइंस निकल रहे हैं, दिख रहा है आपको, कुछ फील्ड लाइंस निकल रहा है। और ये जो Magnetism का फेनोमेनन है इसी फील्ड लाइंस के कारण है, पूरा का पूरा Magnetism फेनोमेनन बेस्ड है इसी फील्ड लाइन के कारण। अगर इस Magnet में फील्ड लाइन नहीं होता तो ना तो उसमें Magnetic field होता, ना ही उसमें Magnetism का कोई फेनोमेनन होता। तो ये देखो Magnetism का फेनोमेना किसके कारण हो रहा है, Magnetic field lines के कारण हो रहा है। ये जो है रिप्रेजेंटेशन सिर्फ एक ज्योमेट्रिकल और सिर्फ और सिर्फ इमेजिनरी लाइन्स है, ये ये रियल में ऐसा कोई लाइन्स नहीं होता। जैसे हमने इलेक्ट्रिसिटी में देखा था, चार्ज के आसपास Electric फील्ड लाइंस बन रहे थे, तो वो electric field lines they are not a real line, they are imaginary, मनगढ़ंत लाइन है। इसे भी हम मनगढ़ंत लाइन ही करेंगे कहेंगे, ठीक है। ये बस मनगढ़ंत है, ऐसा कुछ भी रियल लाइन्स एग्जिस्ट नहीं करते। तो आपको दिख रहा है ना, ये Magnetic field lines दिख रहा है ना। देखो बच्चों, Magnetic field lines बहुत ही स्ट्रांग होते हैं साउथ पोल में और नॉर्थ पोल में, दिख रहा है आपको। यहां पे देखो डिग्री Of क्राउडनेस और यहां देखो degree of crowdedness. The degree of crowdedness over the south pole and the degree of crowdedness over the north pole is highest, the degree is maximum over here. तो यहां पे जो स्ट्रेंथ होगा Magnetic field lines का, स्ट्रेंथ होगा पोल्स पे मैक्सिमम, मैक्सिमम स्ट्रेंथ यहां पे होगा पोल्स में, और मिनिमम स्ट्रेंथ होगा बीच में कहीं भी। देखो बीच में आपको क्राउडनेस दिख रहा है कहीं, कहीं नहीं दिख रहा है। और एक और चीज़ आप यहाँ से ऑब्जर्व कर सकते हो, जैसे जैसे आप Magnet से दूर जाओगे, जैसे जैसे Magnet से दूर जाओगे क्राउडनेस कम होता जाता है। देख रहे हो यहाँ पे देखो, ये क्राउडनेस ज़्यादा, ये दोनों फील्ड लाइंस नज़दीक में, ये दोनों नज़दीक में, ये दोनों थोड़ा दूर हो गए। इसी तरह यहाँ पे तो जैसे जैसे आप Magnet के दूर जाओगे, जैसे जैसे वैसे वैसे आपका Magnetic field स्ट्रेंथ घटता जाएगा। Magnetic field का कुछ स्ट्रेंथ होगा, दूर जाने से ये घटेगा, नज़दीक आने से ये बढ़ेगा। ऐसे भी इमेजिन कर सकते हैं, एक एक चार्ज लो, सॉरी एक पिन लो, पेपर पिन दूर में रखो, ये Magnet उसको अट्रैक्ट नहीं कर पाएगा, धीरे धीरे नज़दीक लाओ, थोड़ा बहुत अट्रैक्ट करेगा, और नज़दीक लाओ, थोड़ा बहुत अट्रैक्ट करेगा। जैसे आप इसके नज़दीक रहोगे तो फटाक से उसको अट्रैक्ट कर पाएगा। तो Magnetic field स्ट्रेंथ पोल्स में या फिर Magnet के आसपास ज़्यादा होते हैं, और उसमें आसपास में सबसे ज़्यादा कहाँ होते हैं, तो पोल्स में होता है। दिख रहा है, degree of crowdedness gives the magnetic field strength. जितना ज़्यादा डिग्री Of क्राउडनेस उतना ज़्यादा Magnetic field स्ट्रेंथ, ठीक है। तो इसको हम अच्छे से रिप्रेजेंट कर, कर लेते हैं, इसे अच्छे से हम बना लेते हैं Magnetic field lines को, फिर समझेंगे आगे। देखो ये है मेरे पास एक Magnet, north pole south pole, इस पूरे फील्ड लाइंस को हम एक अच्छे से रिप्रेजेंट करते हैं।
देखिए ये रहा आपका Magnetic Field Lines, ठीक है ना। तो लिख लोगे, हेडिंग डालो magnetic field lines, magnetic field lines. समझो Magnetic, Magnetism जो फेनोमेना है वो किसके कारण हो रहा है? Magnetic field lines के कारण हो रहा है। अगर कोई Magnetic field लाइन नहीं होता तो कोई Magnetic field नहीं होता, अगर कोई Magnetic field नहीं होता तो Magnetism का फेनोमेना भी नहीं होता, और Magnetism नहीं होता तो Physics में एक चैप्टर कम हो जाता, एक टॉपिक ही कम हो जाता, कोई ज़रूरत नहीं था पढ़ने का Magnetic Effects या फिर, अ, Magnetic, Magnetism या फिर, अ, magnetic effects of electric current, ये सब पढ़ने का ज़रूरत ही नहीं था। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, समझोगे बहुत मज़ा आएगा। देखो अब हम जब यहाँ पे ऑब्जर्व करते हैं इस Magnetic field लाइन को, देखो बच्चों Magnetic field लाइन क्या है ना, एक इमेजिनरी कॉन्सेप्ट है। हमने क्या किया, जब इस Magnetic field लाइन के अंदर हमने ऑब्जर्व किया, जब इस Magnetic field लाइन के अंदर कोई भी Magnetic एलिमेंट, Magnetic पार्टिकल आता है तो ये Magnet उसको अट्रैक्ट कर लेता है और दूसरे Magnet को या तो ये अट्रैक्ट करेगा या फिर ये रिपेल करेगा। तो ये जो Magnetic field lines है, हम क्या किए, हमने लिया एक Magnetic कंपास, ठीक है, तो हमने रखा Magnetic कंपास को इस फील्ड के अंदर। तो हमने देखा कि Magnetic field के अंदर जब कंपास हम रख रहे हैं या फिर जब हम, अ, किसी दूसरे Magnet को, स्मॉल Magnet को रखते हैं, तो ये Magnetic field लाइन, ये Magnet उसको या तो अट्रैक्ट कर रहा है या तो रिपेल कर रहा है, और हर जगह अलग-अलग डायरेक्शन बता रहा है। इसका मतलब अगर यहाँ पे रखोगे तो कभी इधर रिपेल करेगा, इधर रखोगे तो कभी उधर रिपेल कर रहा है, इधर रख रहे हो तो कभी उधर रिपेल कर रहा है, कभी उधर रिपेल कर रहा है, अगर लाइक पोल्स के पास रख रहे हो तो। तो हमने सोचा कि क्या इस Magnetic field lines का कोई डायरेक्शन होगा क्या, क्योंकि हमने पढ़ रखा है Electric field lines, हमने देखा था Electric field lines का एक डायरेक्शन होता है, Electric फील्ड लाइन एक वेक्टर फिजिकल क्वांटिटी होता है। तो हमने ये सोचा कि क्या इस Magnetic field लाइन का भी कोई डायरेक्शन होगा? तो यस, इस Magnetic field लाइन का भी एक डायरेक्शन होता है, ठीक है। Magnetic field लाइन को हम रिप्रेजेंट करते हैं बी से, और ये एक वेक्टर फिजिकल क्वांटिटी होता है, इसके ऊपर एरो हेड का sign. That means magnetic field line is a vector physical quantity, this is a vector physical quantity बच्चों, मतलब इसका कुछ ना कुछ डायरेक्शन जरूर होगा। तो डायरेक्शन निकालने के लिए हम क्या करें, क्या करें, क्या करें। हमने देखा था जैसे चार्ज के आसपास Electric field lines होता था, तो वहां पे Electric फील्ड का डायरेक्शन निकालने के लिए हम एक पॉइंट चार्ज लेते थे, एक पॉजिटिव चार्ज लेते थे, उस पॉजिटिव टेस्ट चार्ज को हम फील्ड के अंदर रखते थे और जिस डायरेक्शन में वो पॉइंट चार्ज मूव करता था वही डायरेक्शन होता था Electric field lines का। याद है आपको? याद नहीं है तो ऊपर आई बटन पे क्लिक करो और जाकर के Electric field lines का वीडियो देखो। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ डायरेक्शन निकालने के लिए हम एक स्मॉल नॉर्थ पोल लेते हैं। यहाँ पे नॉर्थ पोल आपको देगा Magnetic field लाइन का डायरेक्शन और वहां पे देता था पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। यहाँ पे Magnetic field का डायरेक्शन क्या देगा, कौन देगा?
नॉर्थ पोल देगा। कौन देगा? नॉर्थ पोल देगा। तो भाई नॉर्थ पोल हम लाए कहाँ से, कहाँ से लाएंगे नॉर्थ पोल? आपने Magnetic कंपास देखा है, Magnetic कंपास के अंदर क्या होता है? Magnetic कंपास के अंदर होता है एक छोटा सा इस तरह का नीडल, देखा है आपने? ये छोटा सा इस तरह का नीडल होता है। एक नीडल रेड कलर का होता है या फिर कलर्ड होता है या उसके ऊपर नॉर्थ लिखा रहता है। तो जो नीडल कलर्ड होता है वो होता है north pole of that magnet. ये जो नीडल है ना, ये Magnetic, ये Magnetic मटेरियल का बना होता है। और अगर ये Magnetic मटेरियल का बना है that means इसके पास एक नॉर्थ पोल होगा, उसके पास एक साउथ पोल होगा। तो जो पोल कलर्ड होते हैं या फिर, आ, किसी भी कलर का होता है या फिर नॉर्थ पोल जिसके ऊपर एन लिखा रहता है वो होता है नॉर्थ पोल। तो हम यूज़ करते हैं Magnetic कंपास इस Magnetic field का डायरेक्शन निकालने के लिए। तो जब हम इस Magnetic कंपास को यहाँ पे कुछ इस पैटर्न में अरेंज करते हैं, देखोगे समझोगे, ये एक्टिविटी आपके बुक में है, इसीलिए मैं करा रहा हूँ, नहीं तो सिंपली एक वर्ड काफ़ी था इसके लिए कि नॉर्थ पोल जिस डायरेक्शन में जाएगा उसी डायरेक्शन, डायरेक्शन में Magnetic field का डायरेक्शन होगा। चलो देखो, तो हम क्या करते हैं, हम Magnetic, Magnetic कंपास को इस तरह से अरेंज करते हैं Magnet के आसपास। हमने किया इस तरह से Magnet के आसपास। अब हमने देखा डिफ्लेक्शन, ये नॉर्थ पोल किधर मूव कर रहा है हम ये देख रहे हैं, ठीक है। तो मैं सिर्फ देखो, मैं इस तरह का एरो बना रहा हूं, जिधर एरो हेड है ये आपका नॉर्थ पोल, मैं सिर्फ ये एरो यूज कर रहा हूं, ठीक है। ये एरो हेड का मतलब होगा यहाँ पे नॉर्थ पोल। तो जब हम यहाँ पे Magnetic, अ, कैंपस, कंपास को रखते हैं तो ये नॉर्थ पोल है और इसका नॉर्थ पोल, इसका नॉर्थ पोल और Magnetic कंपास का north pole, we know that north pole और नॉर्थ पोल रिपेल करेगा एक दूसरे को, कभी भी अट्रैक्ट तो करेगा नहीं। तो ये नॉर्थ पोल, Magnet का नॉर्थ पोल रिपेल करेगा इस कंपास के नॉर्थ पोल को, तो ये नॉर्थ पोल उधर चला जाएगा क्योंकि वो रिपेल कर रहा है, है ना। अगर इस Magnetic कंपास को आप फील्ड में रखोगे तो ये फील्ड नॉर्थ पोल को रिपेल करेगा, जब ये रिपेल करेगा तो ये शिफ्ट कर जाएगा, उधर शिफ्ट कर जाएगा, ठीक है। तो इसी तरह ये उसको रिपेल किया और ये नॉर्थ पोल उधर फेस करने लगा। अब यहाँ पे जाओगे तो इसी तरह ये नॉर्थ पोल है, ये फिर इसको रिपेल करेगा, तो फिर रिपेल करेगा तो ये हो जाएगा इधर, यहाँ पे भी ये रिपेल करेगा इधर हो जाएगा। देखो ये रिपेल कर रहा है और अट्रैक्ट कर रहा है, ये, ये नॉर्थ पोल को, ये एरो हेड को साउथ पोल अट्रैक्ट करेगा और नॉर्थ पोल रिपेल करेगा। तो हम जब इसका अरेंजमेंट देखते हैं इस एरो का, तो हमने देखा कि ये एरो एक बहुत ही यूनिक फॉर्म में, एक बहुत ही, अ, डिफाइंड डायरेक्शन में अरेंज हो गया। देख रहा है आपको, अगर इस एरो को आप देखोगे तो एरो यहां से ऐसे निकलता हुआ यहां गया और सब में डायरेक्शन इधर ही है, सब एरो का, एरो हेड का डायरेक्शन देखो इधर है। That means हम बोल सकते हैं that magnetic field line निकल रहे हैं नॉर्थ पोल से और खत्म कहां हो रहे हैं, साउथ पोल के अंदर। Magnetic field लाइन निकलता कहां से है, नॉर्थ पोल से, और टर्मिनेट कहां होता है, साउथ पोल में। तो हम direction of magnetic field line निकालने के लिए बच्चों यूज करते हैं एक नॉर्थ पोल। ये, ये बात याद रखना आप लोग, आपको Electric फील्ड निकालना है तो आप यूज करोगे वहां पॉइंट चार्ज जो पॉजिटिव होना चाहिए, टेस्ट चार्ज होता है वो, वहां पे आप टेस्ट चार्ज रखोगे, जहां वो चार्ज, वो चार्ज जिस डायरेक्शन में मूव करेगा उसी डायरेक्शन में आपका बच्चों हो जाएगा Electric field line. लेकिन अगर आपको Magnetic Field Line का डायरेक्शन निकालना है तो हम यूज करेंगे एक नॉर्थ पोल। एक नॉर्थ पोल को रखेंगे फील्ड में, वो नॉर्थ पोल जिधर मूव किया उधर ही उसका डायरेक्शन, Magnetic field का डायरेक्शन वो होगा। तो यहाँ पे देख रहे हो Magnetic field का डायरेक्शन ऐसे, उधर ऐसे, इधर ऐसे, इधर ऐसे। तो जब हमने अरेंज किया कंपास को तो हमने देखा एक डिफाइंड एक पैटर्न आ रहा है, और एरो हमने जब कनेक्ट किया, इस सारे एरो को हम जोड़ें, ये पूरा का पूरा एरो जब हम जोड़ते हैं तो हमें हमारे पास एक कंटिन्यूअस लाइन आता है और हमें पता चलता है that magnetic field line originates from the north pole of the magnet and terminates at the south pole of the magnet. तो पहला पॉइंट हम लिखेंगे Magnetic Field Lines, यहां लिख रहा हूं, ठीक है। Magnetic Field Lines का प्रॉपर्टी लिखो, properties of magnetic field lines. Magnetic field line होता क्या है समझ गए ना, the region around a magnet up to which its magnetic strength can be influenced. इस रीजन के अंदर कोई भी Magnetic मटेरियल रखो अट्रैक्ट करेगा उसे, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहला प्रॉपर्टी हम लिखेंगे, फर्स्ट प्रॉपर्टी हमारे पास है, दिख रहा है Magnetic, सबसे पहले तो magnetic field line has a direction, इसका डायरेक्शन होगा। डायरेक्शन कैसे हम डिसाइड करेंगे, नॉर्थ पोल रखकर। तो यहां पे आप पहला पॉइंट लिखो, magnetic field lines, magnetic field lines originates from north pole, originates from north pole and कहां टर्मिनेट कर रहा है दिख रहा है आपको, साउथ पोल में, and terminates, and terminates at the south pole. चलो, terminate at the south pole. अच्छा ध्यान से देखो बच्चों, यहां पे क्या इस Magnet के अंदर कोई लाइन नहीं होगा क्या? बिल्कुल होगा। क्यों? क्योंकि अगर आप इसे Magnetic Field Line को ऑब्जर्व करोगे अच्छे से तो ये जो Magnetic Field Line है ये निकलेगा यहां से, ओरिजिनेट करेगा यहां से, टर्मिनेट करेगा साउथ पोल में। बाहर Magnet के बाहर इसका direction north pole to south pole, magnet के बाहर में नॉर्थ पोल से साउथ पोल। जैसे ही आप Magnet के अंदर देखोगे तो Magnet के अंदर कुछ दूसरा कहानी है। Magnet के अंदर ये लाइंस Of फोर्स साउथ से नॉर्थ मूव करते हैं, तो इस तरह से ये जो लाइंस है यहाँ से इस तरह मूव किया, ये गया, ये गया, ये गया, और यहाँ Magnet के अंदर ये लाइंस इस तरह से मूव करेंगे। मतलब from inside the magnet the direction of magnetic field lines is from south to north, south to north, कहाँ? इनसाइड द Magnet, ठीक है, इनसाइड द Magnet साउथ से नॉर्थ, आउटसाइड द Magnet नॉर्थ से साउथ। तो ये जो प्रॉपर्टी है magnetic field lines originates from north pole and terminates at the south pole outside the magnet, outside the magnet.
And and from and from south to north inside the magnet. बोलो समझ आ रहा है, समझ आ रहा है ना? मतलब Magnetic field lines Magnet के बाहर नॉर्थ से साउथ जाता है, नॉर्थ टू साउथ, और Magnet के अंदर साउथ टू नॉर्थ। तो मतलब Magnetic field लाइन एक कंटिन्यूअस लाइन बन गया। देखो यहां से जा रहा, अगर ये नॉर्थ साउथ पोल है, अगर ये साउथ पोल है और अगर ये नॉर्थ पोल है, तो साउथ से नॉर्थ तो यहाँ और बाहर में नॉर्थ से साउथ। तो हम क्या ये बोल सकते हैं that magnetic field lines are continuous line. दिख रहा है आपको कंटिन्यूअस है, कहीं भी इसका कंटिन्यूटी ब्रेक नहीं हो रहा, ये कंटिन्यूअस लाइन्स है और ये क्लोज्ड लूप बना रहा है, they are forming a closed loop. याद करो Electric field lines क्या क्लोज लूप बना रहा था? नहीं, Electric field lines ये क्लोज लूप नहीं बनाता है, बट Magnetic field lines लिखोगे, magnetic field lines forms a closed loop, they forms a closed loop. Magnetic field lines closed loop बनाता है। देखो यहाँ पे Magnet के अंदर इसका डायरेक्शन साउथ से नॉर्थ, Magnet के बाहर इसका डायरेक्शन नॉर्थ से साउथ। क्लियर है? Magnetic field lines form closed loop. Third third हम Magnetic field लाइन का डायरेक्शन कैसे निकालते हैं? सपोज हमें बोला आप इस पोजीशन पे Magnetic field लाइन का डायरेक्शन निकालोगे, इस पोजीशन पे Magnetic field लाइन का डायरेक्शन निकालोगे, तो हम क्या करेंगे, एक Magnetic कंपास उठाएंगे और उस Magnetic कंपास को यहां पे रखेंगे। वो Magnetic कंपास जिधर पॉइंट करेगा वो होगा, या फिर जिधर मूव करेगा वो होगा उस फील्ड लाइन का डायरेक्शन उस पॉइंट पे। तो इस पॉइंट पे हम जब Magnetic कंपास रखते हैं तो ये Magnetic कंपास इधर शो करता है, ठीक है, या फिर इसे Magnetic कंपास इधर डिफ्लेक्ट करता है, मान लेते हैं इधर डिफ्लेक्ट करता है, तो ये Magnetic field का डायरेक्शन इस पॉइंट पी पे क्या हो गया, टुवर्ड्स this. क्या ये दिख रहा है आपको? ये टेंजेंट है, क्या आप देख सकते हो ये टेंजेंट बनाया वहां पे, है ना? मतलब अगर आपके पास Magnetic field है इस तरह से और एक Magnetic field लाइन है इस तरह, ये दोनों Magnetic field लाइन है, आपसे बोले पॉइंट पी पे और पॉइंट क्यू पे आप Magnetic field लाइन का डायरेक्शन बताइए, तो हम क्या करेंगे, सिंपली हम इस पॉइंट पे टेंजेंट बना देंगे, यहां से ये टेंजेंट मतलब उस डायरेक्शन में, और यहां से टेंजेंट ये इस डायरेक्शन में। तो इस पॉइंट पे Magnetic field का डायरेक्शन इधर टेंजेंशियली, इस पॉइंट पे Magnetic field का डायरेक्शन इधर टेंजेंशियली, मतलब Magnetic field का डायरेक्शन निकालने के लिए हम उस पॉइंट पे टेंजेंट्स बनाते हैं। क्लियर है? That means the tangents drawn at a point on a magnetic field line gives the direction of magnetic field line at that particular point. बोलो समझ आ रहा है ना? मतलब जिस पॉइंट पे हमें Magnetic field लाइन का डायरेक्शन चाहिए बच्चों, हम उस पॉइंट पे Magnetic field लाइन का टेंजेंट बना देते हैं। इस पॉइंट पे टेंजेंट बनाओगे इधर जाएगा, इस पॉइंट पे टेंजेंट बनाओगे इधर जाएगा। सिमिलरली अगर इस पॉइंट पे आपसे पूछे इस पॉइंट पे आप बताओ, इस पॉइंट पे Magnetic field line का डायरेक्शन क्या होगा, तो आप टेंजेंट बना दो, ये, ये हो गया, ठीक है। तो ये रहा, ये हुआ आपका direction of magnetic field line. ऐसे आप सिंपली समझो, जब भी आपको डायरेक्शन पूछे तो आप एक नॉर्थ पोल वहां पे रख दोगे। यहाँ पे भी देखो, अगर आप यहाँ नॉर्थ पोल रखोगे, अगर हम यहाँ नॉर्थ पोल रखेंगे इस फील्ड लाइन के ऊपर, इस पोजीशन पे अगर हम नॉर्थ पोल रखते हैं तो ये नॉर्थ पोल इस डायरेक्शन में भागेगा, इस डायरेक्शन में भाग जाएगा। उसी तरह नॉर्थ पोल इस डायरेक्शन में भागेगा, उसी तरह नॉर्थ पोल इस डायरेक्शन में भागेगा। तो जब भी Magnetic field line के ऊपर आपको डायरेक्शन निकालना हो तो सिंपली वहां पे एक नॉर्थ पोल ड्रॉप कर दो, जिधर वो नॉर्थ पोल मूव किया वही होगा डायरेक्शन, क्योंकि Magnetic field line हमारा एक वेक्टर फिजिकल क्वांटिटी है, इसके पास मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी होता है। क्लियर है? तो थर्ड पॉइंट ये लिखोगे, डायरेक्शन कहीं भी हम फाइंड कर सकते हैं टेंजेंट बनाकर, ठीक है। क्लियर है? क्लियर है, समझ आ रहा है? चलिए आइए देखते हैं next property, next property of magnetic field line, property number third, sorry fourth, yes this is fourth. बच्चों देखो, मैं एक Magnetic field, देखो इस, इसी तरह का कुछ सिचुएशन हम, हमने पढ़ा था इलेक्ट्रिकल फील्ड लाइंस में भी। Electric फील्ड लाइंस में भी यही होता है, कहीं भी Electric फील्ड लाइन का डायरेक्शन आपको निकालना था तो आप क्या कर रहे थे वहां पे, याद करो, आप वहां पे, आप वहां पे एक पॉइंट चार्ज रख रहे थे, पॉजिटिव चार्ज, और टेंजेंट बना रहे थे, ठीक है। सिंपली आप टेंजेंट बना रहे थे उस पॉइंट पे, तो टेंजेंट जिधर फेस कर रहा था, जिधर मूव कर रहा था, वही आपका डायरेक्शन था। क्लियर है? तो अब हम देखते हैं फोर्थ पॉइंट, क्या दो Magnetic लाइंस Of फोर्स एक दूसरे को कभी भी इंटरसेक्ट करेंगे? देखिए यहाँ पे क्या कोई भी लाइंस Of फोर्स यहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहा है कहीं भी? नहीं। That means हमारा आंसर क्या होगा? No two lines of force, no two lines of force ever intersect, intersect each other. No two magnetic lines of force, ठीक है, Magnetic लाइंस Of फोर्स या फिर Electric लाइंस Of फोर्स, दोनों के साथ सेम है। No two lines of force ever intersect each other. इसका रीजन आपको पता है, आपने देखा होगा अगर मेरा Magnet Electric फील्ड वाला वीडियो, तो आप आंसर कर सकते हो। जैसे मेरे पास ये दो लाइंस हैं, लाइंस Of फोर्स हैं, ये आपका हो गया B one, this is electric magnetic field line first and this is the second magnetic field line. आपसे पूछा इस पॉइंट पे पॉइंट Of इंटरसेक्शन दिख रहा है आपको, ये इस पॉइंट को हम ले लेते हैं ओ। इस पॉइंट पे आपसे बोला जाए find the direction of magnetic field line, find the direction of magnetic field line, ये बोल रहा है ओ पॉइंट पे Magnetic field line का डायरेक्शन बताओ। हम मान लेते हैं हमारा दो Magnetic field इंटरसेक्ट कर रहा है, इंटरसेक्ट करेगा तो इस पोजीशन पे इस Magnetic field line का डायरेक्शन क्या हो जाएगा, टेंजेंशियल टू द फील्ड, ठीक है, टेंजेंशियल टू द पॉइंट। तो इस पॉइंट पे यहाँ पे नॉर्थ पोल हमारा इधर मूव करेगा और यहाँ पे रखने से नॉर्थ पोल हमारा इधर डिफ्लेक्ट करेगा। मतलब एक ही पॉइंट पे दो डायरेक्शन कैसे हो सकता है, ये प्रैक्टिकली, प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल है। तो यहाँ पे लिखेंगे this is practically This is practically impossible. Why? This is practically impossible. Why? Because at the same time, at the same time, it could not have, it could not have two directions. It could not have two directions. Clear है? एक ही टाइम पे दो डायरेक्शन कभी नहीं हो सकता, इसीलिए ये दोनों इंटरसेक्ट कभी नहीं करेगा, ठीक है ना। तो ये थे कुछ प्रॉपर्टीज Magnetic Field Lines के। अब थोड़ा बहुत आपको आइडिया मिल गया होगा Magnetism फेनोमेना होता क्या है, किसके कारण होता है। Magnetism फेनोमेना पूरा का पूरा Magnetic field के कारण होता है, और Magnetic field हम इस पूरे चैप्टर में बार बार डिस्कस करने वाले हैं, बार बार ये आएगा। और किसके कारण आने वाला है? Electric current, मूविंग चार्जेस के कारण आने वाला है। आपको पता है हम यहाँ पे Class 10 में सिर्फ और सिर्फ मूविंग चार्जेस के साथ डील कर रहे हैं। चैप्टर नंबर, चैप्टर इलेक्ट्रिसिटी में भी हमने डील किया था मूविंग चार्जेस के ऊपर, और उसमें मैंने शॉर्ट सा कूलम्ब्स लॉ बताया था आपको, स्टेशनरी चार्जेस के ऊपर वो बताया था। लेकिन आपका पूरा का पूरा सिलेबस बेस्ड है मूविंग चार्जेस के ऊपर। तो मूविंग चार्जेस में कौन-कौन से Effects आते हैं वो सब कुछ हमें पढ़ना है। पहले तो हीटिंग Effects आपने देखा, चार्ज मूव करेगा तो वो चार्ज कुछ काम करेगा, काम करेगा तो कुछ हीट डेवलप होगा, और वो हीट होता है आई स्क्वायर आर टी के बराबर, जिसे हम कहते हैं जूल्स लॉ Of हीटिंग। और यहाँ पे आपको पढ़ना है उसी का Magnetic इफेक्ट। अगर Current मूव करेगा तो वो Current उस वायर में, उस conductor में एक Magnetic इफेक्ट प्रोड्यूस कर देता है, ठीक है। हीटिंग इफेक्ट भी प्रोड्यूस करता है, Magnetic इफेक्ट भी प्रोड्यूस करता है। तो ये बच्चों Magnetic इफेक्ट किसके कारण प्रोड्यूस करता है, Magnetic इफेक्ट किसके कारण होता है? तो पूरा Magnetic इफेक्ट होता है Magnetic field के कारण। Magnetic field नहीं रहता तो Magnetism नहीं होता, Magnetism नहीं होता तो किसी तरह का कोई Magnetic इफेक्ट ही नहीं होता है। Physics में एक चैप्टर कम हो जाता, ठीक है। तो इन्हीं सारे पॉइंट्स को समझते हुए एक क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं, इस क्वेश्चन का आंसर आप बताओगे। देखो एक क्वेश्चन मेरे पास Magnetic Field Lines इस तरह से, ठीक है, ये Magnetic Field Lines है, ये रहा उसका डायरेक्शन Magnetic Field लाइन का। आपको दिया गया तीन रीजन, रीजन ए, ये है रीजन ए, रीजन बी और रीजन सी। आपसे पूछा पूछा जा रहा है फाइंड that region, वो रीजन बताओ जहां पे Magnetic field स्ट्रेंथ ज्यादा होगा। बताइए Magnetic field स्ट्रेंथ इन तीनों रीजन में सबसे ज्यादा किस रीजन में होगा, बताइएगा बच्चों। Magnetic field का स्ट्रेंथ ज़्यादा कहाँ पे होता है? जहाँ पर फील्ड लाइंस ज़्यादा क्राउडेड होते हैं। फील्ड लाइंस ज़्यादा क्राउडेड होंगे तो Magnetic field स्ट्रेंथ भी ज़्यादा होगा। तो यहाँ देखो फील्ड लाइंस क्राउडेड कहाँ है, ए में, बी में या सी में? सी में तो तीनों फील्ड लाइंस बहुत अलग अलग हैं, बहुत दूर दूर हैं। बी में थोड़ा पास है, लेकिन ए में बहुत ही पास है। तो Magnetic field स्ट्रेंथ ए में, Magnetic field at A is greatest, highest होगा Magnetic field स्ट्रेंथ यहाँ पे, magnetic field strength at A is highest, सबसे कम होगा सी में और बीच में होगा Magnetic field at B, then होगा Magnetic field at C. सबसे देखो सबसे ज़्यादा किस में है, ए में सबसे ज़्यादा और सबसे कम सी में। So magnetic field strength is highest in region A and is minimum in C. तो इस तरह का क्वेश्चन आता है, आप, आप ये, ये बात याद रखना, जहाँ पे ज़्यादा क्लोजनेस वहाँ पे ज़्यादा field strength, magnetic field strength ज़्यादा, जहाँ क्लोजनेस कम जैसे यहाँ पे, वहाँ पे फील्ड स्ट्रेंथ भी कम। क्लियर है? क्लियर है? मैंने बताया था यूनिफॉर्म फील्ड लाइंस, यहाँ भी Magnetic field में भी यूनिफॉर्म फील्ड लाइंस होता है, equi distance equi spaced parallel lines, ये, ये रहा आपका यूनिफॉर्म Magnetic field लाइन। यहाँ यूनिफॉर्म Magnetic field लाइन में किसी भी रीजन में आप Magnetic field स्ट्रेंथ निकालोगे सेम आएगा, बिकॉज ये यूनिफॉर्म Magnetic field lines है। Non uniform magnetic field lines क्या होता है, तो ये देखो, ये एक, ये दो, ये तीन, ये चार और ये पाँच, तो इस तरह का फील्ड लाइंस हो गया non uniform magnetic field line. देख रहे हो डिस्टेंस सबका अलग अलग है, इन दोनों का डिस्टेंस अलग, इन दोनों का डिस्टेंस अलग, फिर इन दोनों का अलग, इन दोनों का अलग, तो अलग अलग डिस्टेंस पे सारे फील्ड लाइंस हैं। तो इसमें इसे कहते हैं हम non uniform, non uniform field lines, या Electric फील्ड लाइंस में भी मैंने बताया था, और इसे कहते हैं uniform field lines, uniform field lines, uniform field lines. तो बच्चों नॉन यूनिफॉर्म और यूनिफॉर्म फील्ड लाइंस में डिफरेंस क्या है? ये फील्ड लाइंस में हर पोजीशन पे, हर रीजन में, जिस रीजन को आप उठाओगे वहाँ पे जो field line, magnetic field strength निकल कर आएगा वो बराबर होगा, सारे जगह एक ही समान होगा, लेकिन यहाँ पे अलग अलग होगा, यहाँ पे डिफर कर जाएगा। तो बच्चों ये था आपका Magnetism, Magnetic Effects और Magnetic, Magnetism होता क्यों है आपने समझ लिया। नेक्स्ट लेक्चर होगा आपका पूरा का पूरा magnetic effects of electric current, किस तरह एक वायर में जब Current दौड़ेगा तो किस तरह वहां पे Magnetic field स्ट्रेंथ या Magnetic field आप किस तरह उसमें निकाल सकते हो, या फिर किस तरह आप बोलोगे वो Magnetic इफेक्ट प्रोड्यूस कर रहा है। तो ये सारी बातें हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में।